इसके बाद ना एक चीज़ होती है, जैसे हम देखते हैं कि जितने भी हमारे देवी देवी हैं, देवताएं हैं, जितने भी भगवान हैं, सभी के पास ना अपना एक अस्त्र होता है, शस्त्र होता है। तो हनुमान जी के पास उनकी गदा है। तो मैं थोड़ा गदा के बारे में जानना चाहता हूँ उनके बारे में, मतलब मैंने काफ़ी ऐसे रहस्य सुने हैं कि गदा के बारे में, तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ उनकी गदा, मतलब उनको गदा कैसे मिली और क्या उनके पीछे की कहानी है।
देखिए गदा, हनुमान जी जो
हम्म।
हाथ वज्र अरु ध्वजा विराजे, इसकी व्याख्या मैंने पूज्य राजेश रामायणी जी से सुनी थी।
हम्म। जी।
वो कहते थे भगवान शिव हैं कालम महाकाल कालम कृपालम, यानी कि भगवान महादेव के हाथ में काल है और श्री हनुमान जी के हाथ में क्या है?
हम्म। जी।
वज्र।
हम्म।
और जिसको वज्र पड़ जाए तो उसका काल निकट आ जाएगा।
अंत है। हम्म।
तो ये हाथ में जो गदा है ये और कुछ नहीं, काल। हम समय के हाथ में है, समय हनुमान जी के हाथ में है।
हम्म।
समय कहते हैं ना भाई तेरा टाइम आ गया, तेरा टाइम खराब आ रहा भाई, तेरा समय पूरा हो गया, यानी कि तेरा काल पूरा हो गया।
हम्म। हम्म।
और काल किसके हाथ में है? कालम महाकाल कालम कृपालम, भगवान शिव और हनुमान जी के हाथ में वज्र है।
भगवान से वज्र है।
लेकिन पूरी रामचरितमानस में एक भी चौपाई ऐसी नहीं जहां हनुमान जी ने किसी को गदा मारी हो।
हम्म।
आप लंका की यात्रा देखो, जब सबसे पहले हनुमान जी ने लंका की यात्रा प्रारंभ की, सोने का पर्वत आया, सुरसा आई, उसके बाद सिंगिका आई, तो सिंगिका को एक मुटका उठा करके दम से मारी और उसका वहीं उद्धार कर दिया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
उसके बाद और आगे चले लंकिनी, उसने रोका तो उसको भी गदा नहीं, मुटका एक महाकपिहनी रुद्र बमत धरनी ढनमनी, एक दिया धम से, जय श्री राम धम।
जी।
पूरी रामचरितमानस में कहीं गदा नहीं उठाई, यहां तक कि रावण को भी मारा एक घूसा।
हम्म।
एक बार रावण ने कहा हनुमान जी से कि भाई तू बड़ा बंदर बलशाली बनता है, एक एक घूसे का युद्ध हो जाए।
हाँ।
हनुमान जी ने कहा हो जाए। तो हनुमान जी ने कहा मार ले भाई रावण।
हम्म।
रावण ने कहा पहले तुम मारो। हनुमान जी ने कहा मैंने पहले मार दिया तो तू मारने लायक नहीं बचेगा, इसलिए पहले मुझे ही लगाने दे। और जैसे ही बस इसने रावण ने, रावण भी रावण था, मारी उठा करके हनुमान जी को, तो जान उठे कि कभी भूमि न गिरा, वीरासन में बैठ गए हनुमान जी।
जी। हम्म।
यानी कि रावण का भी प्रहार अद्भुत था, लेकिन जब हनुमान जी ने उठाई, ये उठा करके मारने गए, ब्रह्मा जी ने हाथ जोड़े, राम जी का सारा प्रोग्राम आप ही फेल कर दोगे महाराज, बस बस बस। हनुमान जी ने कहा मुटका उठा ली तो जरा इसे मजा तो चखाई दूं। एक उठा के दी धम से, जान उठे कभी भूमि न गिरा। हनुमान जी तो गिरे भी नहीं और रावण मूर्छित हो गया दो घड़ी के लिए। और जब खड़ा हुआ तो <laughs> कपि बल विपुल सराहन लागा। वाह भाई, मान गए, राम की सेना में यदि कोई बलशाली है तो तू।
तो हनुमान।
हनुमान जी ने कहा अभी वज्र नहीं देखी तूने, अभी तो गदा ही देखी है। तो ये वज्र का एक अर्थ ये है कि हनुमान जी दिखाना चाहते हैं कि भाई हम कोई सूखे नहीं है, अगर कहीं जरूरत है तो हम शस्त्रधारी भी हैं।
हम्म। हम्म।
और शस्त्र तो बहुत बाद में उठाते हैं, उससे पहले हम मुठिका, मुठिका का अर्थ क्या है?
हम्म।
पांच उंगलियां।
पांच उंगलियां।
पांच उंगली जब मिलती है तो मुठिका बन जाती है।
हम्म। हम्म।
इसका एक संदेश है, जब जब आतताई किसी पर आक्रमण करें, जब जब असामाजिक तत्व हमारे भारत पर, हमारे सनातन पर, हमारे किसी भी धर्म पर अटैक करने का प्रहार करें, तो ये मत देखो मैं हिंदू हूँ कि मैं जाट हूँ कि मैं बनिया हूँ कि मैं ये हूँ, हम सब उस समय एक हो जाए, यानी कि मुठिका एक, और एक मुठिका एक महाकपि धम्म से।
हम्म। जी। हम्म।
और फिर जब, और ये मुठिका हनुमान जी ने जब मारी, जिसको भी मारी उसका कल्याण कर दिया।
हम्म। <chuckles>
सदगुरु मेरा सूरमा करे शब्द की चोट।
हम्म।
हनुमान जी ने जब मुठिका मारी तो लंकिनी तो रुधिर से भरी थी, गंदे रुधिर से।
हम्म।
और सदगुरु क्या करते हैं? बुद्धि पर ही प्रहार करते हैं।
जी।
यहां पर चंद्रकोश राग में गाते हैं, नाम लंकिनी एक निशिचरी, सो कह चले मोही निंदरी, जाने ही नहीं मरमो सठ मोरा, मोर यार जहां लगी चोरा। इतने में हंसे, हा हा हा, तो चोरों को खाती है और आई मुटका तेरी तो दम, और धड़ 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 पुलिस संभार उठी सो लंका, जोरी पान कर विनय ससंका। जब रावण ही ब्रह्म दीना, चलत बिरंच कहा मोहि चीना। बिकल होश तय कप के मारे, तब जान से निश्चर संगारे। तात मोर अति पुण्य बहुता, देखो नयन राम कर दूता। हनुमान जी जिसको मारते हैं उसके भीतर का गंदा रक्त निकाल देते हैं, और जिसके भीतर से गंदा रक्त निकल जाता है वो विरक्त बन जाता है, वो साधु बन जाता है।
जी। उनका कल्याण हो जाता है।
लंकनी साधु बन गई।
जी।
यह है वज्र हनुमान जी का।
हम्म। तो उनको गदा जो है उनका मतलब इस्तेमाल करने की आवश्यकता नहीं पड़ती।
हाँ, नहीं करते भी है जब जरूरत होती है, जहां जहां जरूरत होगी करेंगे, लेकिन जब मुठिका से ही काम हो रहा है, इतने परम बलशाली संकल्प से काम करते हैं, उनका नाम है हनुमान जी।
हम्म। हाँ। जी।